नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 24 अगस्त 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। आज का दिन आपके लिए उन सभी तथ्यों को विचारने का है जहां पर आपको लगता है कि विगत कई दिनों, वर्षों या महीनों में आपसे गलतियां हुई थी, उसको इंट्रोस्पेक्ट करिए और आगे बढ़िए। आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब ठीक होता हुआ नजर आएगा, उसमें पॉजिटिविटी मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन नवीनतम अपॉर्चुनिटीज भी आपको निवेश करने के संदर्भ में मिल सकती हैं। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, सामान्यता रहेगी आज की परिस्थिति, कुछ खास नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा। जिस तरह से आप चल रहे हैं काबिल तारीफ है। कार्यक्षेत्र में अगर आप उन्नति एक्सपेक्ट कर रहे हैं या नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं या कोई नई अपॉर्चुनिटीज देख रहे थे तो अब वो सिचुएशंस आपके सामने आ, आनी शुरू हो जाएंगी। साथ ही साथ आज के दिन आपको किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा कोई एक महत्वपूर्ण राय मिल सकती है। अगर आप उस राय दिशा निर्देश को लेकर आगे बढ़ेंगे तो आप अपने लिए पॉजिटिविटी अख्तियार करेंगे। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। mithun राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पारिवारिक स्थिरता को मेंटेन करने का है। आज का दिन परिवार के साथ कुछ नवीनतम योजनाओं पे काम करने का है। आपने परिवार के साथ बिताइए समय और आज के दिन इस बिताए गए क्वालिटी टाइम को आप अपने ऊपर रेजुमिनेट करने पर लगा सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग निवेश करने के इच्छुक हैं, आज के दिन आपके पास कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटीज़ के रूप में कुछ एक महत्वपूर्ण सूचना, संकेत या निर्देश किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति की तरफ से आ सकते हैं। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस बिल्कुल अनुकूल हैं, कुछ खास उतार चढ़ाव करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा चल रहा है वैसे चलाइए, कुछ खास इसमें चिंताजनक परिस्थिति भी नहीं है। लेकिन अगर आप अपने जीवन में कुछ नया करने की सोच रहे हैं, कुछ नया इन्वेंशन करने की सोच रहे हैं, कुछ नया काम को बढ़ावा देने की सोच रहे हैं, तो अब वो परिस्थिति आपके लिए अनुकूल है। इसी तरह से चलते चलिए, आपको अपने लिए पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ अगर आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ रेजिडेंस से संबंधित कुछ निवेश करने की सोच रहे हैं तो वो प्रॉपर्टी आपको फलदायी हो सकती है। आप अपने सारे ऑप्शंस आज के दिन एक्सप्लोर कर सकते हैं। बात करते हैं singh rashi वालों के लिए। singh rashi वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए खास तौर पे सेकंड हाफ के दौरान आपको स्ट्रेसफुल सिचुएशंस का सामना कर, करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहिए। साथ ही साथ कम्युनिकेशन को क्रिस्टल क्लियर रखते हुए कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। आज के दिन परिवार के साथ भी छोटी-मोटी मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, तो स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं प्लस परिवार की स्थिरता या रिलेशनशिप स्टेबिलिटी की मैं बात करूं तो आज के दिन आपको विशेष ख्याल रखने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन खान-पान पे भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं kanya rashi वालों के लिए।
कन्या राशि वालों, आप बिल्कुल ठीक परिस्थिति के साथ आगे बढ़ रहे हैं। कुछ खास आपके लिए आज के दिन में नयापन नहीं होगा, लेकिन जो मोमेंटम आपने अपने लिए बना लिया है वो काबिल तारीफ़ है। ऐसे ही करते चलिए, चलते चलिए आगे, सब तरफ से आपको अपनी चीज़ों में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ वो सारी चीज़ें जो आप अपने जीवन में करना चाह रहे होते थे और नहीं कर पा रहे थे, अब आपको वो अनुकूल टाइम भी मिलेगा, वो ऑप्शंस भी मिलेगा। साथ ही साथ कुछ नया करने की अपने जो आपका एक रेगुलर इनकम आ रही है उसके अलावा भी तीन चार सोर्सेज के ऑप्शन आपको मिलेंगे। आप परिवार के किसी सदस्य या उनके लिए या उनके साथ कुछ ना कुछ मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज के ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर सकते हैं। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस बिल्कुल अनुकूल हैं, पॉजिटिव हैं। कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा वर्क प्रेशर आपके लिए बढ़ सकता है। जो लोग नौकरी चेंज करने का सोच रहे थे, ऑप्शंस नहीं मिल रहे थे, अब वो परिस्थितियां आज के दिन आपके सामने आ सकती हैं और पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ भी सकती हैं। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। माता पिता या बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर ही आज के दिन किसी शुभ कार्य की शुरुआत करें तो आपके लिए अनुकूल रहेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, जैसी परिस्थिति चल रही है आपके लिए काबिल तारीफ है कि आप इतने स्ट्रेसफुल माहौल से या सिचुएशन से अपने आप को निकाल कर लेकर आए हैं। स्थिरता बनाने के लिए जो आपने बल दिया है, जो जोर आपने अपने ऊपर दिया है, जिस तरह का आपने आत्मबल का एक, एक मैं कहूँगी एक परीक्षा दी है कि आपका एक मेंटल बैलेंस ना खोए और कॉन्फिडेंस लेवल में गिरावट ना आए, वो काबिल तारीफ़ है। इसी तरह से मोमेंटम बनाइए, आगे बढ़ते चलिए। नए ऑप्शंस फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को लेकर आज के दिन आपके सामने आ सकते हैं, उन्हें एक्सप्लोर करना बनता है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। रिलेशनशिप स्टेबिलिटी बनी रहेगी धनु राशि वालों। आज के दिन आय के डिफरेंट सोर्सेज भी आपको देखने को मिलेंगे। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबल रहेंगी। आज के दिन अपने और अपने परिवार के लिए कुछ नई सोच या कुछ नई विचारधारा या नया कुछ करने की आप सोच सकते हैं। संतान पक्ष की तरफ से थोड़ा सा आपको स्ट्रेसफुल माहौल मिल सकता है, लेकिन at the end of the day everything is going to be fine, तो उसमें कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आज के दिन थोड़ा सा आपको अपने ऊपर भी काम करने की ज़रूरत है। मेडिटेशन या कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक्स पे काम करिए जिससे आप अपने दिमाग को रिलैक्स कर पाएँ। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी मकर राशि वालों आपके लिए सब तरफ से इंडिकेटिव है। कहीं से कोई नेगेटिव सिचुएशंस या परिस्थिति है नहीं। जिस तरह से आप चल रहे हैं काबिल तारीफ है, चलते चलिए। कुछ खास नकारात्मक परिस्थिति या नकारात्मक ऊर्जा आपको आज के दिन देखने को या महसूस नहीं होगी। परिवार का सपोर्ट बना रहेगा, आगे की तरफ आप बढ़ सकते हैं। नए काम में निवेश करने के ऑप्शंस आपके सामने आ सकते हैं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन आपको भी सतर्क रहने की ज़रूरत है, खासतौर पे फाइनेंशियल मैटर्स को लेकर। कुछ ऐसा जल्दबाजी में निवेश मत करिएगा, खासतौर पे प्रॉपर्टी मैटर्स में, जहां पर आपको बाद में टेंशन लेनी पड़े। इसलिए सारे डॉक्यूमेंट्स को, सारी परिस्थितियों को, सारे ऑप्शंस को, रेट को, परिस्थिति को, टाइम को, लोकेशन को, सबको आज के दिन आपको एक निरीक्षण करके ही इन्वेस्टमेंट के दौरान आगे बढ़ें अगर आप प्रॉपर्टी में निवेश करने की सोच रहे हैं, और जल्दबाजी ना करें। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, परिवार का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन जल्दबाजी किसी भी मैटर में ना करें। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए मीन राशि वालों बिल्कुल अनुकूल है, मन आपका शांत है। साथ ही साथ आज के दिन आपके लिए कांस्टेंट एक मैं कहूँगी पॉजिटिविटी बनी हुई है। इसी आत्मबल को आगे लेकर आप आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। किसी भी मैटर में जल्दबाजी आपके लिए भी करना आपके लिए घातक या खतरनाक हो सकता है, ख़ासतौर पे निवेश से संबंधित या शेयर ट्रेडिंग से संबंधित। तो अगर आप शेयर ट्रेडिंग भी करते हैं तो सोच समझ कर आज के दिन आपको इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन परिवार के साथ बिताइए समय, जिससे आपका स्ट्रेस थोड़ा सा मिटिगेट हो सके। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।